जय जिनेन्द्र बंधुओं, अभिनंदन है आप सभी का आप ही के अपने एक पसंदीदा कार्यक्रम जिसका नाम है समस्याएं आपकी समाधान हमारा में लगातार आपका मार्गदर्शन करते आ रहे हैं विश्व के जाने माने वो चेहरा, वो शख्सियत जिसने न जाने कितने जगह प्रवचन के माध्यम से लोगों को अपना मुरीद बना दिया, न जाने कितने प्रतिष्ठाचार्य किए हैं, न जाने कहाँ कहाँ जाके लोगों का मार्गदर्शन किया है। और अब उनका एक ही एजेंडा है कि आप सभी को वास्तु और ज्योतिष का सही ज्ञान देना, जिससे लोग न जाने कहाँ कहाँ भ्रमित हो रहे हैं। सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी आजकल ज्योतिष को लोग बहुत फॉलो कर रहे हैं। वहां पर भी जाके गुरुजी ने लगातार उनका मार्गदर्शन किया है और बताया है वास्तु में ज्योतिष है क्या, कैसे ग्रह आपका साथ देते हैं, कैसे आप अपने ग्रहों के को अपने अनुसार चला सकते हैं, जो जीवन में आ रही आपकी परेशानियों को पूर्णतः जड़ से खत्म कर देते हैं। मैं बात कर रही हूँ किसी और की नहीं, जी हाँ, विश्व के जाने माने चेहरा, वो वो इंसान, वो व्यक्तित्व जिसका नाम है पंडित अजीत शास्त्री गुरुजी। तो सबसे पहले मैं अभिनंदन करना चाहूंगी गुरुजी का कार्यक्रम में। गुरुजी स्वागत है आपका, जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी बिल्कुल, लगातार हमारे दर्शक ही नहीं बल्कि जो देश विदेशों में लोग हैं वो भी आपको बुलाते हैं, लेकिन आपके पास समय इतना नहीं होता कि आप जाके उनके पास जा सकें। इस मंच के माध्यम से आप बहुतों की परेशानी दूर करते हैं। मेरा प्रश्न पहला यही रहेगा आपसे गुरुजी, अक्सर हमने ये चीज़ देखी है, लोगों से सुनी भी है कि जो लोग कुंडली को मानते हैं वो उनकी कुंडली में अगर किसी ने ये चीज़ कह दिया कि आपकी कुंडली में आपका भाग्येश बहुत अच्छा है, आप बहुत तरक्की करेंगे, जिंदगी में आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप अपने भाग्य का खाएंगे, तो उस समय वो यह सोचते हैं कि अगर हमारा भाग्येश बहुत अच्छा है, अगर हमारी कुंडली में कर्म से ज्यादा हमारे भाग्य का रोल है, तो हम कुंडली को दिखाएं ही क्यों? क्योंकि आपने भी अक्सर यही चीज कहा है कि हमें कुंडली का अवलोकन कराते रहना चाहिए, कुंडली विश्लेषण कराते रहना चाहिए, एक सर्टेन ड्यूरेशन में अपने ज्योतिषाचार्य के पास जाना चाहिए और समझना चाहिए कि आपके ग्रह इस समय कहाँ पर स्थित हैं और कैसे आपके लिए उतार चढ़ाव लेकर आ रहे हैं। तो उस स्थिति में क्या करना चाहिए? क्या हमें कुंडली को छोड़ देना चाहिए या जो लोग भाग्येश के भरोसे बैठे हैं वो भाग्येश के भरोसे बैठे रहना चाहिए?
बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, और बहुत बहुत धन्यवाद अजीत जी, आपने बहुत ही अद्भुत बात कह दी कि अगर भाग्य कुंडली में उच्च का है, भाग्य आपका मजबूत है और ज्योतिषाचार्य ने कह दिया कि आपका भाग्य बहुत अच्छा है, तो मेहनत करने की जरूरत क्या है, पुरुषार्थ करने की जरूरत क्या है, कार्य करने की जरूरत क्या है। लेकिन मित्रों एक बात को ध्यान रखिएगा, क्या पता आपके भाग्य में, आपकी कुंडली में ही लिखा हो कि आपको पुरुषार्थ करने के बाद ही भाग्य आपका परिवर्तन होगा।
एक बात और कहना चाहूंगा कि क्यों इतराते हो हाथों की लकीरों पर, क्यों इतराते हो हाथों की लकीरों पर? अरे भाग्य तो उनका भी होता है जिनके हाथ ही नहीं होते हैं। मित्रों, जीवन में निश्चित तौर पर मैंने कई बार इस बात को चर्चा करी है कि पूर्व का किया हुआ पुरुषार्थ आज भाग्य बनकर फलीभूत हो रहा है, आज का किया हुआ पुरुषार्थ कल भाग्य बनकर फलीभूत होगा। और यही कुंडली में आकर के ग्रह गोचर बनकर के बैठता है। अगर ऐसा नहीं होता तो मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, एक ही प्रांत के, एक ही शहर के, एक ही मोहल्ले के, एक ही अस्पताल में, उस अस्पताल के एक ही वार्ड में दो भिन्न भिन्न माताओं ने दो भिन्न भिन्न बच्चों को जन्म दिया। एक ही नगर के, एक ही गांव के, एक ही मोहल्ले के, एक ही अस्पताल के, एक ही वार्ड के दो भिन्न भिन्न माताओं ने एक ही समय में दो भिन्न भिन्न बच्चों को जन्म दिया। एक बच्चे के पास जन्म से ही खुद की मां के साथ साथ नहलाने धुलाने के लिए धाय मां भी मिली। दूसरे बच्चे को अरे धाय मां तो छोड़ो, खुद की मां भी चल बसी। एक बच्चे के लिए जन्म से ही खेलने के लिए सोने के खिलौने मिले, सोने के लिए सोने का पलना मिला। दूसरे बच्चे के लिए सोने के लिए सोने का पकल पलना तो छोड़ो, लकड़ी का पलना भी नसीब नहीं हुआ। एक बच्चे को जन्म से ही दस मंजिला कोठी मिली और दूसरे मंजिले को दस मंजिला कोठी तो छोड़ो, दस गज का कमरा भी नहीं मिला। कैसे कैसे संभव है ये चीजें? तो निश्चित तौर पर जब एक ही समय में जन्म लिया तो कुंडली में फलादेश भी एक सा होना चाहिए। फिर कुंडली की बात ही अलग, शहर भी वही है, प्रदेश भी वही है, तारीख भी वही है, समय भी वही है, फिर दो कुंडली में दो इतना भिन्न भिन्न अंतर क्यों? मैं कहता हूं पूर्व का किया हुआ पुरुषार्थ वर्तमान में भाग्य बनकर फलीभूत हो रहा है और वर्तमान का किया हुआ पुरुषार्थ भविष्य में भाग्य बनकर के फलीभूत होगा। तो निश्चित तौर पर वह बच्चे पूर्व का संयोग लेकर के आते हैं और वैसे ही संयोग कुंडली में योग बनते हैं और वैसे योग बनकर के उनके जीवन में बनते हैं। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं, कई बार आपने सुना होगा कि साहब आदिनाथ भगवान का आहार नहीं मिल रहा था। जब आदिनाथ भगवान को आहार नहीं मिला, छह महीने तक भटकते रहे, निकले Aahar Charya को निकले और विधि ना मिले। कोई कहता मेरी बेटी ले लो, कोई कहता धन ले लो, कोई कहता दौलत ले लो, कोई कहता शोहरत ले लो, कोई कहता मकान ले लो, कोई कहता कपड़े ले लो, लेकिन उनकी वह विधि नहीं थी।
जब विधि बनी, जाति स्मरण से विधि बनी। राजा सोम और राजा श्रेयांश को जाति स्मरण हुआ कि पूर्व में मैंने आहार दिया था, तो जाति स्मरण हुआ और उन्होंने फिर उस विधि से कहा, हे स्वामी यत्रो अत्रो तिष्ठो तिष्ठो आहार जल शुद्ध है, वो आहार करवा दिया। अब मैं आपसे निवेदन करता हूं, ये जाति स्मरण हुआ कैसे? जब पूर्व में आपने किया होगा तब तो वर्तमान में वह आपके स्मरण में आया, स्मृति में आया। इसलिए कहते बच्चे को उंगली पकड़ के कॉन्वेंट जितने छोड़ने जाते हो, बच्चे की उंगली पकड़ के मंदिर ले जाना भी सिखाओ, वरना आप बच्चे की बड़े प्रेम से उंगली थाम कर कॉन्वेंट ले जाते हो, वही बच्चा जब आप बूढ़े हो जाते हो, आप आपकी उंगली पकड़ के old age house, you know that, वृद्धाश्रम में छोड़ाता है। जिस बच्चे की आप उंगली थाम कर जिन मंदिर में ले जाते हो, भगवान के देव दर्शन करवाते हो, तो वही बच्चा आपका हाथ थाम कर बुढ़ापे में आपको तीर्थ यात्राएं करवाता है। निवेदन करूंगा, ये सारी की सारी चीजें निश्चित तौर पर कुंडली में जो फलादेश बनता है, कुंडली में जो भाग्येश आता है या कुंडली में जो पाप का उदय दिखाई देता है, तो इस पाप ग्रह पुण्य ग्रह जो भी एकत्रित होकर के जो आपकी कुंडली में आ रहे हैं, तो निश्चित तौर पर पूर्व का संयोग है। तो मैं निवेदन करूंगा, ये परिवर्तनशील है, एक सूत्र हमेशा याद रखना, ये परिवर्तनशील है, ये परिवर्तित होंगे। साल भर में आपकी कोई स्थिति, एक साल बाद दूसरी स्थिति, तीसरे बाद तीसरी स्थिति। अभी ज्योतिषी ने कहा पन्ना पहन लो, एक साल बाद आपको लगेगा कि वो पन्ना आपने तो पहन लिया, ज्योतिषी ने कहा था पहन लो, आपने पहन लिया, दो साल बाद आप लॉस में जा रहे हैं। एक साल आपने खूब बढ़िया कमाया था, उस समय पन्ना उतारने का समय आ गया था। फिर ज्योतिषी के पास उन्होंने पन्ना उतार दो, अब मूंगा धारण कर लो। तो ये चीजें जो होती हैं निश्चित तौर पर इसमें ये प्रयास अनवरत रूप से करना चाहिए, क्योंकि परिवर्तनशील होती है। ज्योतिषी हमेशा याद रखना, जब भी आप ज्योतिषी के पास जाओगे, एक योग्य ज्योतिषी होगा, जो जानकार ज्योतिष होगा, सरल ज्योतिष होगा, सहृदय ज्योतिष होगा, सम्यक ज्योतिष होगा, तो कभी भी आपको डराएगा नहीं कि आपकी मृत्यु होने वाली है, एक्सीडेंट होने वाला है, बल्कि कहेगा बहुत बढ़िया समय है, बहुत बढ़िया समय है, बिल्कुल चिंता मत करो, बस इस तारीख से इस तारीख के बीच में सावधानी रखना, इस तारीख से इस तारीख के बीच में ऐसा करना। तो ये चीजें जो होती हैं ये उससे पता चलती हैं। तो किसी ज्योतिषी ने कह दिया जन्म के समय भाग्य अच्छा है, मतलब ये नहीं उस भाग्य के सहारे बैठ जाओ।
आपको कर्म करते रहना ही पड़ेगा।
कर्म करना पड़ेगा। इसीलिए तो चाहे जितने भी हम अगर अंबानी का एग्जाम्पल लेते तो अंबानी भी दिन प्रतिदिन मेहनत करते हैं तो ही वो आगे बढ़ते हैं।
बहुत बढ़िया, सच बात,
अगर ये सोचे कि मेरी कुंडली बहुत अच्छी है, मेरे पास तो खूब पैसे हैं, मैं आराम करूंगा, तो वो पैसे रखे रखे खत्म हो जाएंगे, फिर कहाँ का अंबानी।
बिल्कुल सच बात।
बिल्कुल, तो मेहनत करना बहुत जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ, इसी ज्ञान के साथ पहला प्रश्न लेते हैं अपना। आ, सपना बाकलीवाल हैं मुंबई से, ये लिखती हैं कि गुरुजी प्रणाम, आ, बेटी की शादी बहुत धूमधाम से की थी, आ, हमारे यहाँ कुंडली नहीं बनती इसलिए कुंडली नहीं मिलाया था। आ, कुछ साल बाद ही बेटी का तलाक हो गया। आ, बेटी की दूसरी शादी के लिए लड़का ढूंढा, उस समय हमने उसकी कुंडली बनवा के कुंडली मिलवाई, लेकिन पुनः उसका तलाक हो गया। अब ऐसा लग रहा है कि क्या करें, जिंदगी में कुछ नहीं बचा है, हमारी इकलौती बेटी है, अब शादी का ख्याल भी नहीं आता है, लेकिन बेटी को ऐसे रख भी नहीं सकते हैं। तो कृपया करके मार्गदर्शन बताइए, मैंने कुंडली आपको भेजी थी, प्लीज अपना ओपिनियन बताएं कि बताएं कि क्या उपाय कर सकते हैं ताकि इसकी जिंदगी में वापस खुशियां आ सकें।
सपना बाकलीवाल जी मुंबई,
जी जी, मुंबई से।
सपना बाकलीवाल जी मुंबई, आपने जो कुंडली भेजी अपनी बेटी की, बेटी की कुंडली बहुत, कृतिका जैन, कृतिका बाकलीवाल की कुंडली आपने जो भेजी बहुत बढ़िया कुंडली है। यहां पर समझने की बात यह है, जब आपने कुंडली दिखाई थी तो उस समय एक चीज स्पष्ट देखना चाहिए था, इस कुंडली में तीन विवाह योग बन रहे हैं, तीन विवाह योग बन रहे। आपने पहली बार कुंडली नहीं मिलाई क्योंकि आपके यहाँ बनाई ही नहीं जाती, मिलाई ही नहीं जाती है। अरे आपने अगर पहली बार ही कुंडली ढंग से दिखा दी होती ढंग के ज्योतिषी के पास, तो वह उसी समय कहता कि तीन विवाह योग है, तो उसकी काट होती है, वह काट आपने कर ली होती तो आपको पहला शादी ही जो हुई थी वही बहुत बढ़िया सुखमय समृद्धि में होती। तो मैं आपसे निवेदन करता हूं, अब तीसरा विवाह का योग बिल्कुल आप चिंता ना करें, क्योंकि ये बिल्कुल सच बात है, आपने कहा आपकी एक ही बेटी है और एक बेटी को कब तक आप घर में रखोगी, निश्चित तौर पर बेटी का भी जीवन है, आप कब तक साथ दोगी, इसके लिए आवश्यक है आप विवाह देखिए, अच्छा संबंध देखिए, लेकिन प्रॉपर अच्छे जानकार ज्योतिषी के पास कुंडली भेजकर ही इसको दिखवाई, दिखवा करके ही, मिलवा करके ही आप इस काम को करिएगा, ताकि यह दोष अगर कहीं पर हो तो तुरंत वो उपाय बताए और उस उपाय को करके अपने जीवन को और बेटी के जीवन को सुखमय समृद्धिमय बनाइए।
गुरुजी, आपने यहाँ विवाह कहा कि तीन विवाह थे, अगर पहले टाइम ही इन्होंने कुंडली बनवा ली होती तो उसका जो प्रॉब्लम थी वो काट हो जाती।
जी बिल्कुल।
क्या आ, संदर्भ में इसका क्या है अर्थ, क्या है कि
क्या होता है, कुंडली में ऐसे योग बनते हैं, पता चल जाता कुंडली देख करके, जैसे इस कुंडली को देख करके हम पता कर रहे हैं, पता चल जाता है कि दो विवाह योग है, तीन विवाह योग है, तो उस समय उसका उपाय होता है।
हम्म हम्म
उसके मान लीजिए दो विवाह योग है तो उसके में जैसे हिंदू पद्धति में किया जाता है, तुलसी विवाह करते हैं, वरुण विवाह करते हैं, तो ऐसे ही इसका विवाह की एक प्रक्रिया कर दी जाती है और उस विवाह को वहां पर ब्रेक कर दिया जाता है कि पहला विवाह हो गया, फिर दोबारा उस पूजन पद्धति को करवाया, दूसरा विवाह को कर दिया, तीसरा विवाह का योग था।
हम्म
अब जहां शादी होगी वो शादी बिल्कुल सुनिश्चित तौर पर बहुत अच्छी होगी और जीवन, दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा होगा।
यानी कि जो इनकी कुंडली में तीन विवाह था वो हम किसी तरीके से तुलसी विवाह करके, जैसे मांगलिक दोष में भी कई बार किया जाता है, वो अलग टॉपिक है, बाद में कभी लेंगे।
जी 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 जी
तो इस तरीके से वो विवाह इनका अब जो तीसरा होगा वो सही होगा, और पहले इन्होंने दिखाया होता तो पहला विवाह ही उनका प-, तीसरा माना जाता।
बिल्कुल तीसरा माना जाता है। उसके पहले दो उपाय करके उसके जीरो कर दिया जाता। आपको ध्यान होगा, आ, मंगल दोष कुंडली पे था ऐश्वर्या राय की, अमिताभ बच्चन जी ने उसको तीन तीन चार चार जगह शादियां करवाई, क्योंकि ऐसे योग थे उसमें, वो उपाय करवाया उन्होंने उस ऐश्वर्या राय का।
जी।
तो निश्चित तौर पर ये चीजें जो होती हैं इसका कारक होती हैं, कारक ग्रह होते हैं, तो इसका उपाय करा लेना ही उचित होता
हम्म। जी बिल्कुल, मंगल, अ, मांगलिक दोष एक बहुत अलग, अ, चर्चा है, इस पे एक प्रो-, पूरा एपिसोड लेंगे हम।
है। जी।
फिलहाल आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं। अ, रोहित गुप्ता जी हैं, ये भोपाल से हैं। अ, इन्होंने कहा कि गुरुजी मैंने कुछ समय पहले, अ, स्टार्टअप किया तो कुंडली दिखाई, मैंने कुंडली दिखाने से पहले अपना बिजनेस चूज कर लिया था, मुझे बहुत इंटरेस्ट था चांद, चांदी का व्यापार करने में, तो मैंने कर लिया, बट जब कुंडली दिखाई तो कहा कि आपको ये करना नहीं चाहिए था। अब तो हमने इन्वेस्ट भी कर दिया, सब कुछ हो गया, आपको पत्री भेजी है, कृपया चेक करके बताइए कि, अ, कैसे अब क्या कर सकते, क्या मैं इसी व्यापार को आगे नहीं बढ़ा सकता कुछ उपाय करके?
आ, रोहित जी, सबसे पहले मैं आपसे एक बात करूं, चर्चा करूं मैं आपसे, कुंडली मेरे सामने है। आपने चांदी का व्यापार अपनी स्वेच्छा से कर लिया था, जब आपको ज्योतिषी से मिलना ही था तो चांदी के व्यापार के पहले मिल लेते तो शायद आपको इसकी सामना नहीं करना पड़ता। आपका खाद्य पदार्थ से संबंधित काम बहुत अच्छा कर सकते हैं, मंगल भी बहुत अच्छा है, आप जमीन जायदाद से संबंधित काम कर सकते हैं, आप मकान खरीदी बिक्री का काम कर सकते हैं, आप प्रॉपर डीलिंग का काम कर सकते हैं। आप साथ ही साथ सबसे महत्वपूर्ण बात है, आप बिल्डर्स का भी काम कर सकते हैं, इंटीरियर का भी काम कर सकते हैं। ऐसे काम करने से आपको सफलता सुनिश्चित तौर पर मिलेगी। चंद्र आपका कमजोर है, चांदी के काम में सुनिश्चित तौर पर आपको लाभ की जगह हानि ही का सामना करना पड़ेगा। इसलिए इस प्रकार के उपाय करके अपने जीवन में आ रहे व्यवधान को दूर करें और साथ ही साथ ऐसे काम करने के पूर्व किसी अच्छे ज्योतिषी से जरूर मिलने काम करने के पूर्व।
बिल्कुल, मतलब गुरुजी जैसा इन्होंने बताया, कई बार इंटरेस्ट भी तो मैटर करता है कि, अ, जैसे इन्होंने बहुत अच्छा लिखा है कि इनको इंटरेस्ट था कि इस तरीके का व्यापार करना, लेकिन नहीं हो पाया, मतलब इनकी कुंडली में वो चीज़ नहीं थी।
हम्म, जी।
तो उस परिस्थिति में इंसान को क्या अपना इंटरेस्ट साइड करके जो कुंडली में है बिना इंटरेस्ट के वो काम करते रहना चाहिए जिससे सिर्फ प्रॉफिट हो?
नहीं, आपका इंटरेस्ट चांदी के व्यापार में था, आपको चांदी का ही व्यापार करना था, किसने मना किया आप दूसरा करें, लेकिन आपको ज्योतिषी से सलाह लेते, वो कह रहा है चंद्र कमजोर है, इसका उपाय करिए, चंदा पूर्वण की जाप करिए, पूजा करिए, माला करिए, आराधना करिए, लेकिन पहले कर लो।
हम्म। हम्म। हम्म।
पता पड़ा आप गड्ढे में चले गए, फिर आप कर रहे हो उस गड्ढे को पूर रहे, समय लगेगा। तो आपको पूर्व में ये सारी प्रक्रिया कर लेना चाहिए। तो निश्चित तौर पर जो आपका मनचाहा व्यापार है, वह आपकी जो इंटरेस्ट जिस व्यापार में है, वह व्यापार भी आपको बहुत ज्यादा बेनिफिशियल या आपको उन्नति का कारक बन सकता है।
जी बिल्कुल, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि ग्रह आपको ये नहीं कहेंगे कि आप विपरीत जाइए, आप कर सकते हैं, लेकिन उपाय होते हैं उसको आपको फॉलो करना होता है। डेफिनेटली अगर आप प्रॉफिट चाहते हैं तो उपाय भी तो करना पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं गुरुजी, आज का टिप क्या देना चाहेंगे?
आज की टिप्स क्या देना चाहेंगे? आपकी टिप्स आपको बहुत बढ़िया, बहुत शानदार दे रहा हूं।
जी।
आ, ये इसलिए दे रहा हूँ, समय कम है मेरे पास में। एक क्वेश्चन आया था आपको, आपने ही इसके पहले डिस्कस हो रहा था, जो आपने कहा था मकान नहीं बिक रहा वाला विषय था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो अगर किसी का मकान नहीं बिक रहा है, जमीन बिक रही, प्रॉपर्टी नहीं बिक रही है, वो बेचना चाहता है, उसके लिए छोटा सा उपाय करें आप। कांच के गिलास में आधा गिलास पानी भर के उसमें नींबू डाल दें और दरवाजे के दोनों साइड में रख दें, जिस दर, जिस मकान को बेचना है, और भीमसेनी कपूर को उसके ऊपर उसमें डाल दें। ऐसा करने के बाद में आपको एक यंत्र होता है, मकान विक्रय यंत्र बनता है। मकान विक्रय यंत्र भी आप घर के दरवाजे पर बना दें, बहुत जल्दी आपका मकान बिकेगा और मकान बिकने के साथ साथ बहुत अच्छा दाम दे करके जाएगा।
बिल्कुल, तो क्या है ये यंत्र, कैसे इसका प्रयोग करना चाहिए और नित्य नियम कौन से इस्तेमाल करने चाहिए आपको गेट पे लगाने से पहले, अगर उसके बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर आपको दिखाए जा रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। गुरुजी बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय यहाँ देने के लिए। जय जिनेंद्र।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेन्द्र, थैंक यू.